दोस्तों कभी-कभी हमें काफ़ी सारी पीडीएफ फाइल्स को एक जगह मिलाकर एक पीडीएफ फाइल बनाने की ज़रूरत पड़ती है, यानी काफ़ी सारी फाइल्स को एक जगह मिलाने की ज़रूरत पड़ती है। इंटरनेट पर काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर्स, काफ़ी सारी वेबसाइट्स का हम यूज़ करते हैं, जिनमें से कुछ वेबसाइट काफ़ी अच्छी होती है और कुछ वेबसाइट्स या सॉफ्टवेयर्स काफ़ी बेकार होते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं। आप अपने पीडीएफ फाइल्स को एक पीडीएफ फाइल में कैसे बदल सकते हैं, इसी टॉपिक पर हम आज बात करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शिव सागर और आप देख रहे हैं shivtech यूट्यूब चैनल। तो चलिए बिना टाइम का अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर चलते हैं और देख लेते हैं हम कैसे अपनी इन सभी फाइल्स को एक पीडीएफ फाइल में कैसे बदल सकते हैं। तो चलिए चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो अब हम आ चुके हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर और यहाँ पे हमने एक हिडन फोल्डर बनाया हुआ है जिसके अंदर हमारे पीडीएफ है। ये हमारे पास चार पीडीएफ हैं। हम इन चारों पीडीएफ को एक साथ मर्ज करके एक सिंगल पीडीएफ बनाना चाहते हैं। सबसे पहला पीडीएफ हमारे पास ये वाला, उसके बाद हमारे पास दूसरा पीडीएफ है ये टेंथ वेनसडे टेस्ट रिजल्ट, उसके बाद एक ये पीडीएफ हमारे पास फैक्ट कंप्यूटर के नाम का, और एक और इसी तरह का पीडीएफ है फैक्ट का नाम का। तो हम इन सभी पीडीएफ को एक साथ मर्ज करने वाले हैं। उसके लिए हम सबसे पहले अपने ब्राउज़र को ओपन करेंगे। सबसे पहले हमें अपने ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। हमारा क्रोम ब्राउज़र हम ओपन कर लेते हैं सबसे पहले, और यहाँ पर हम सर्च करेंगे I love PDF, I love PDF. PDF पर वर्क करने के लिए ये सबसे बेस्ट वेबसाइट है, आपको ये सर्च कर लेना है। सर्च होने के बाद जो फर्स्ट वेबसाइट आएगी I love P D F dot com के नाम, नाम से, आपको ये वेबसाइट को ओपन कर लेना है। वेबसाइट खुलने के बाद आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे पीडीएफ पर कार्य करने के लिए, पीडीएफ पर वर्क करने के लिए। हमें ऐसे सबसे पहला ऑप्शन सेलेक्ट करना है मर्ज पीडीएफ का, क्योंकि हमें अपने पीडीएफ को एक साथ जोड़ना है, मर्ज करना है। तो इसलिए हम फर्स्ट ऑप्शन, पहले वाला ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे यहाँ से, और यहाँ पर हम अपनी पीडीएफ फाइल को सेलेक्ट करेंगे सेलेक्ट पीडीएफ फाइल पर क्लिक करके। अब यहाँ से हम अपनी फाइल को सेलेक्ट कर लेते हैं। अब जो हमारा फोल्डर है ये ब्लैंक हमने फोल्डर बनाया हुआ है, हिडन फोल्डर, हम यहाँ से अपनी पीडीएफ फाइल को ले लेते हैं। जो भी पीडीएफ हमें मर्ज करना है वो सभी पीडीएफ हम सेलेक्ट कर लेंगे और ओपन कर लेंगे। ओपन होने के बाद सभी पीडीएफ यहाँ पर अपलोड हो जाएंगे। अपलोड होने के बाद हम कन्वर्ट पे क्लिक कर देंगे। अभी यहाँ पे जो पीडीएफ का ऑर्डर है, कोई पीडीएफ अगर आपको आगे या पीछे करना है तो वो आप सिंपल यहीं से आगे कर सकते हैं या फिर किसी भी पीडीएफ को पीछे भी कर सकते हैं। और अगर आपको पीडीएफ को घुमाना है तो यहीं से आप इस पीडीएफ को रोटेट कर सकते हैं, घुमा सकते हैं। किसी भी पीडीएफ में थोड़े बहुत जो चेंज आप करना चाहते हैं वो करने के बाद आप मर्ज पीडीएफ पर क्लिक करेंगे और मर्ज पीडीएफ पर क्लिक करते ही आपका जो पीडीएफ है वो एक जगह मिल जाएंगे, मर्ज हो जाएंगे। मर्ज होने के बाद आप सिंपल डाउनलोड मर्ज पीडीएफ पर क्लिक करके अपनी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और ये डाउनलोड पर क्लिक करते ही हमारा जो पीडीएफ है मर्ज पीडीएफ डाउनलोड हो चुका है, यानी सभी पीडीएफ एक जगह मिल चुके हैं। तो अब हम इसे ओपन करके देख लेते हैं। यहाँ से ओपन, ओपन करते ही हमारे पास ये पीडीएफ ओपन हो चुका है। इसमें फर्स्ट पेज ये आ चुका है, सेकंड पेज ये रहा, थर्ड पेज ये रहा और फोर्थ पेज ये रहा। तो इस तरह से हमारे चारों जो पीडीएफ थे वो मर्ज हो चुके हैं। दोस्तों, जो हमने पीडीएफ डाउनलोड किया है वो हमारे डाउनलोड फोल्डर में आ जाता है। उसके लिए आप अपने कंप्यूटर पर क्लिक करेंगे और यहाँ से डाउनलोड के फोल्डर को सेलेक्ट कर लेंगे। डाउनलोड में आपके पास वो फाइल, वो पीडीएफ आ चुका है। ये आई लव पीडीएफ मर्ज के नाम से यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आप इस पीडीएफ को यहाँ से किसी और जगह ले जा सकते हैं या फिर यहीं पे इसे ओपन करके देख भी सकते हैं। तो ये हमारा पीडीएफ आ चुका है। तो इसी तरह से आप भी अपने काफ़ी सारे पीडीएफ को एक पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हैं, मर्ज कर सकते हैं। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो हमारे वीडियो को एक लाइक भी जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। तो मिलते हैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद।